गर्जिया मंदिर के समीप स्थित झूला पुल के पास कुछ दिन पूर्व लखनऊ के युवक की नहाने के दौरान नदी में डूबकर मौत हो गई थी, जिसके बाद एसडीएम राहुल शाह ने झूला पुल नदी और कोसी बैराज क्षेत्र में नदी में प्रवेश करने वाले लोगों के खिलाफ कार्रवाई को लेकर वन विभाग और पुलिस को निर्देश जारी किए थे। लेकिन एसडीएम के आदेश के बाद भी लगातार इन दोनों क्षेत्रों में भारी संख्या में लोग प्रवेश कर वहां नहा रहे थे। इस मामले में इन दोनों क्षेत्रों में भविष्य में घटने वाली अप्रिय घटनाओं को रोकने के लिए रामनगर वन प्रभाग की कोसी रेंज वन दरोगा वीरेंद्र प्रसाद पांडे के नेतृत्व में वन कर्मचारियों द्वारा इन दोनों क्षेत्रों में अभियान चलाते हुए नदी में मौजूद कई लोगों को बाहर निकालते हुए भविष्य में न आने की हिदायत दी गई। इसके साथ ही विभाग द्वारा झूला पुल और कोसी बैराज क्षेत्र में स्थित नदियों के अंदर लोगों के प्रवेश रोकने को लेकर खाई खोदने का काम किया गया है। इसके साथ ही उन्होंने बताया कि झूला पुल के पास कुछ लोगों द्वारा वन भूमि पर कब्जा कर वहां दुकान लगाई गई थी। इन सभी को मौके से हटाने की कार्रवाई की गई है। वहीं उन्होंने ये भी बताया कि विभाग का ये अभियान आगे भी जारी रहेगा।
पांडे जी आज कोसी किनारे जो अतिक्रमण था और खाई खोदी गई है तो क्या पूरा मामला है और क्या कार्रवाई इसमें की गई है आगे?
इसमें जो है आए दिन लोग कोसी में घुस रहे हैं और बाहरी लोग बहुत ज़्यादा लोग आ रहे हैं। उसको हमने रोकथाम के लिए जो है कि जगह जगह पर झूला पुल के पास भी खाई खोदी और एक दो लोगों ने अतिक्रमण करने का प्रयास झूला पुल में किया था, उसको हमने थोड़ा सा रोका और उनको हटाया। इसके बाद जो है कि बैराज पर भी हमारे द्वारा खाई खोदी जा रही है और प्लस जो है टीम लगाई गई है, समय समय पर इनको हटाया भी जाएगा।
कोसी बैराज क्षेत्र और गड़िया मंदिर के समीप स्थित झूला पुल में नदी में नहाने को लेकर पूर्व में उप जिलाधिकारी राहुल शाह द्वारा वन विभाग और पुलिस को निर्देश दिए गए थे कि इन क्षेत्रों में पूरी तरह नहाने पर प्रतिबंध रहेगा, जिसको बाद अब वन विभाग ने अपनी जहाँ को तैयारियां शुरू कर दी हैं। आपको बता दें कि रामनगर वन प्रभाग की कोसी रेंज के अंतर्गत गड़िया क्षेत्र का जो झूला पुल है, बीस मई को लखनऊ के एक युवक की नहाने के दौरान डूबने से उसकी मौत हो गई थी, जिसके बाद प्रशासन हरकत में आया और एसडीएम ने इस पर आदेश जारी किए हैं। तो आज रामनगर वन प्रभाग की कोसी रेंज के वन दरोगा वीरेंद्र प्रसाद पांडे ने बताया कि आज उनकी टीम द्वारा मौके का निरीक्षण किया गया तो झूला पुल के समीप कुछ दुकानदारों द्वारा वन भूमि पर अवैध रूप से कब्जा करने के साथ ही वहाँ अपनी दुकानें चलाई जा रही थी, जिनको हटाने की कार्रवाई की गई है। उन्होंने कहा कि यह लोग वन भूमि पर अतिक्रमण करने का प्रयास कर रहे थे, फिलहाल उन्हें हटा दिया गया है और उस क्षेत्र में एक बड़ी खाई खोद दी गई है, जिससे हम नदी में लोग प्रवेश नहीं कर सकेंगे। तो वहीं उसके बाद वन विभाग की टीम ने रामनगर स्थित कोसी बैराज के नीचे नदी में भी लगातार लोगों की भीड़ जा रही थी, बाहरी क्षेत्र के लोग लगातार यहाँ आ रहे थे और भविष्य में घटने वाली दुर्घटनाओं को रोकने के लेकर वन विभाग की टीम ने यहाँ पर भी खाई खोदने का काम किया और वन दरोगा वीरेंद्र प्रसाद पांडे ने बताया कि यदि इसके बावजूद भी कोई भी व्यक्ति किसी भी प्रकार का नदी में प्रवेश करता है तो उसके खिलाफ नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। रामनगर से राजीव अग्रवाल के साथ कैमरामैन बंटी अरोड़ा, JJN.